सातों को साथ मारूंगा, एक साथ मारूंगा, घर में घुस कर मारूंगा।
शाहरुख खान को क्यों पसंद नहीं करते sunny deol? एक्टर ने कॉफी विद करण 8 में किया खुलासा। करण जौहर के famous chat show coffee with Karan season 8 ने दस्तक दे दी है और रणवीर सिंह दीपिका के साथ इस सीजन के पहले एपिसोड की शुरुआत हुई। अब दूसरे एपिसोड में हाजिर हुए हैं sunny deol और उनके भाई बॉबी देओल। जानिए क्या कुछ कहा उन्होंने ने शाहरुख से लेकर सलमान और अक्षय के बारे में। कॉफी विद करण सीजन 8 के दूसरे एपिसोड में gadar 2 एक्टर sunny deol अपने छोटे भाई बॉबी देओल के साथ पहुंचे थे। इस चैट शो पर पेट की बातें निकलवाने में माहिर करण जौहर ने sunny deol से भी काफी कुछ उगलवाया है। यहां तक कि उन्होंने ये भी बता दिया कि उन्हें शाहरुख, सलमान और akshay kumar की कौन-कौन सी आदतें बुरी लगती हैं। sunny deol ने हमेशा की तरह एक्टर्स की अंतड़ियों को खंगालने की कोशिश की और उन्हें सफलता भी मिली। करण जौहर ने अपने इस शो में रैपिड फायर राउंड में sunny deol से शाहरुख खान, salman khan और akshay kumar की खूबियों और खामियों को लेकर सवाल किया। जैसा कि हम सभी सालों से ये बात जानते हैं कि करियर के शुरुआत में ही शाहरुख खान और sunny deol के बीच आपसी मनमुटाव रहा था और कई साल तक दोनों में कोई बातचीत भी नहीं हुई। फिल्म डर के सेट पर दोनों के बीच शुरू हुए विवाद के बाद फिर कभी शाहरुख और सनी साथ नजर नहीं आए। हालांकि इतने साल बाद जहां सनी की फिल्म gadar 2 ने बवाल मचा दिया, वहीं शाहरुख की jawan ने भी रिकॉर्ड पर रिकॉर्ड बनाए। इस शो पर sunny deol ने शाहरुख की खूबियों और, और खामियों पर भी चर्चा की। sunny deol ने बताया शाहरुख में कौन सी बात उन्हें पसंद नहीं है। सनी ने कहा कि उन्हें अच्छा लगता है कि शाहरुख इतने मेहनती हैं। उन्होंने ये भी बताया कि उन्हें एक्टर में क्या नापसंद है। सनी ने कहा, उन्होंने एक्टर्स को सामान की तरह बना दिया है। सनी की ये बातें सुनकर उनका रिस्पॉन्स देख करण बोल उठे, ओह गॉड। सनी का इशारा संभवतः शाहरुख खान के कई ब्रांड डील की तरफ था। शाहरुख स्टील रॉड से लेकर होम फर्निशिंग और विमल इलायची जैसे हर तरह के प्रोडक्ट का चेहरा है। akshay kumar की वो बात जो sunny deol को अच्छी नहीं लगती है। सनी से जब akshay kumar के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा कि उन्हें काफी अच्छा लगता है ये देखकर कि वो लाइफ में कितने अनुशासित हैं। वहीं उन्होंने बताया कि उन्हें अक्षय की ये बात पसंद नहीं कि वो हर साल इतनी सारी फिल्में रिलीज करते हैं। इस साल अक्षय की सेल्फी, OMG 2 और मिशन रानीगंज रिलीज हुई। उनकी लगभग आधा दर्जन फिल्में भी पाइपलाइन में हैं, जिसमें welcome to jungle, Hera Pheri 3, Soorarai Pottru remake film के अलावा बड़े मियां छोटे मियां और सिंघम अगेन शामिल हैं। सनी ने गिना दी salman khan की खूबी और खामी। जब सनी से salman khan की खूबी और खामी के बारे में करण ने पूछा तो उन्होंने शानदार जवाब दिया। सनी ने कहा कि सलमान काफी दिलदार हैं और उनकी यही अंदाज उन्हें काफी पसंद है। वहीं सनी ने यह कहा कि वह हर किसी को बॉडी बिल्डर बनाने की कोशिश करते हैं। बॉबी ने भी मामू salman khan के बारे में कुछ बातें कहीं और बताया कि कैसे उन्हें रेस 3 में उन्हें रोल ऑफर किया था। सलमान ने उनसे पूछा था, शर्ट उतारेगा?